धार जिले के नगर सिंगाना की जहां पर कुछ दिन पूर्व रक्षा बंदन से लेकर अस्टमी तक प्रशासन की बिना अनुमती के बंद रखा गया चात्रावाज जिसे लेकर पत्रकारों ने जानना चाहा तो कन्या चात्रावाज के अधिक्षी का जमना सुर्यवंशी ने लड़कियों की चात्रावाज का हवाले देकर पत्रकारों और मीडिया कर्मियों को बिना किसी सक्षम अधिकारी के लिखे थनुमती के प्रवीश पर रूख लगा दिए इस पर नगर के पत्रकारों में रूश व्यापत है पत्रकारों का कहना है कि आदेश में सिर्फ पत्र पत्रकारों को रोक लगाएगे अन्य किसी पर नहीं इससे प्रतीत होता है कि छात्रावास में कोई घपला किया ज़ा रहा है और छात्रावास अधिक्षी का अध्वारायस आदेश बिना किसी संदर्व के निकाला यह भी संदेश पैदा करता है इस तरह के आदेशों से पत्र पत्रकारों के आत्म सम्मान को ठीस लगती है इस तरह कि छात्रावास के बाहर लगाए गया है जिसे लेकर पत्रकाज सग्भी के अध्यक्ष दिनिश पांडे संजय मिष्टा दिलीक राठोर मनोहर परमार फिरूज खान रफीक खान विजय राठोर विजय बरफ कलीम खान गुपाल वर्फा में रूष प्रकट किया है कि अधि लगाने का कारण बताई है हमें निकालवाने के लिए तो यदि आप निकालते ना तो आपको जाद्परे सरका फोन आया सुबह आया ना उसके बाद भी आपने नहीं निकाला नहीं मेरी बास सुनिए आप समझ रहो ना हमेने बात करी है तो ये बात बता रहो ने अपको में और आपके उच्चा अधिकारी से बात करें के सम्था रकते हैं यहंके पत्रकार है हुआ मतलब आंप निकाया नहीं करना कारण क्या हुआ यह बताई है बता है मुंद् उसको आगे बता दीजिए उसके बाद में कोई बहस करता है तो उसके लिए भी कई चीजे हैं आप कर्मचारियों भई आप से बात तो करेंगे ना चलो क्या इसको इसको आपके हवाले छोड़ देंगे कि आप जो करेंगे कोई देखेगा ही निक्या प्रेस देखेगी निक्य यहां पर प्रभारी प्राचारी हूं एक इक्रस साला सिंगाना जो कि पत्रकारों नीच अंदर जाने के लिए एक सिलीब लगाई गए उसके संबंद में मैंने अधिक्षिका से चर्चा की है जानकारी में अभी आप लोगों ने अउगत कराया है उसके बाद मैंने उनसे चर्चा की है वरिष्ठ जो अधिकारी है जो विकास कंड़ सिक्ष अधिकारी मोध है उनसे भी मैंने चर्चा की अभी उनका मॉबाइल बंद है उन्होंने एक जरूर यहां पर एक नोटिस लगा है जो की लगाना नहीं वास्तों में वो नहीं लगाना चाहिए मरावर से फिरूस खान की रिपोर्ट